Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूं और बहुत मज़े में हूं। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे class 11th के Writing Skills का सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक, जो कि है फॉर्मल लेटर्स। अब फॉर्मल लेटर्स नाम से ही हमें समझ में आ रहा है कि वो लेटर्स जो फॉर्मल, फॉर्मली लिखे जाते हैं और जिसमें इनफॉर्मल लैंग्वेज का यूज़ नहीं होता। तो सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा ओवरव्यू देती हूँ कि फॉर्मल लेटर्स क्या होते हैं और इनफॉर्मल लेटर्स क्या होते हैं। अब आपके class 11 के कोर्स में सिर्फ फॉर्मल लेटर्स आ रहे हैं, इनफॉर्मल लेटर्स नहीं आ रहे, बट स्टिल आपको पता होना चाहिए कि फॉर्मल लेटर्स और इनफॉर्मल लेटर्स में क्या डिफरेंस है। इनफॉर्मल लेटर्स वो लेटर्स होते हैं जो हम किसी को भी लिखते हैं, जैसे हमारे किसी फ्रेंड को, हमारे किसी रिलेटिव को, फादर को, मदर को, किसी भी, अ, ब्रदर को या कोई फ्रेंड को लिख रहे हैं, किसी को भी, तो फॉर्मली हम उसमें काफ़ी फॉर्मल लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं। हम उसमें लिख सकते हैं dear friend, how are you, ये सब काफ़ी फॉर्मल इनफॉर्मल चीज़ें हम लिख सकते हैं। लेकिन जो इनफॉर्मल, जो formal letter होता है, जो ये वाला लेटर है जो आपके कोर्स में है class 11th के, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम लेटर्स लिखते हैं किसको, माइट बी पुलिस को, माइट बी किसी, अ, न्यूज़पेपर के एडिटर को, किसी भी फॉर्मल पर्सन को, अपने जॉब के बॉस में, आप, आपके जॉब में जो आपका बॉस है, आपका एम्प्लॉयर है, किसी भी सिविक अथॉरिटी को, किसी बैंक अथॉरिटी को, किसी को भी आप जिसको फॉर्मल लैंग्वेज जिसमें यूज़ होती है, यानी जिसमें हेलो, हाय, डियर सर ये सब यूज़ नहीं होता, उसे हम formal letter कहते हैं। इसकी जो लैंग्वेज होती है बहुत शॉर्ट होती है, प्रिसाइज होती है, ऑन टू द पॉइंट होती है, यानी आप इसमें इधर उधर की बातें नहीं कर सकते, आपको ऑन टू द पॉइंट बात करनी है, यानी आपको बिल्कुल काम की बात करनी है और अपनी चीज़ को एक्सप्लेन करना है कि ये, ये मेरा प्रॉब्लम है, ये मेरा इशू है। ऑल्सो जो formal letter होता है उसका फॉर्मेट अलग होता है इनफॉर्मल लेटर से, दोनों के फॉर्मेट्स भी अलग होते हैं। Okay, so this was a small overview about formal and informal letters. अब आगे देखते हैं, जो फॉर्मल लेटर्स होते हैं वो आपके class 11th में आते हैं, कितने मार्क्स के? 5 मार्क्स के आते हैं। और इस 5 मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे किया गया है, इसमें से जो 2 मार्क्स होते हैं वो आपके कंटेंट के लिए होते हैं, जो भी आप अपना मेन कंटेंट लिख रहे हो, यानी जो भी आप अपनी प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे हो या जो भी आप अपने चीज़ें ऑर्डर कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो जो अपने मेन लेटर जो आप लिख रहे हो उसका जो कंटेंट है वो 2 मार्क्स का होता है। उसके बाद 2 मार्क्स होते हैं एक्सप्रेशंस के, यानी पूरे लेटर में एक्सप्रेशंस का मतलब ये नहीं कि मेरे फेशियल एक्सप्रेशंस, नो, एक्सप्रेशंस का मतलब होता है करेक्ट ग्रामर एंड स्पेलिंग्स।
करेक्ट ग्रामर और स्पेलिंग्स यूज होती है तो उसके आपको एक्सप्रेशंस के फुल मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने सही ग्रामर नहीं यूज़ की है, आपने सही या आपने बहुत सारे स्पेलिंग एरर्स किए तो उसके मार्क्स डिडक्ट होंगे। और वन मार्क यूज होता है आपके फॉर्मेट के लिए। जैसे कि मैंने बताया formal letter का एक प्रॉपर फॉर्मेट होता है। आप जब लेटर लिखते हैं तो उस फॉर्मेट को यूज करके लिखते हैं, कहाँ पे लाइंस छोड़नी है, कहाँ पे पैरा चेंज करना है, कैसे डेट लिखनी है, कैसे एड्रेस लिखना है, वो सब चीज़ें प्रॉपर फॉर्मेट में होती है। तो अगर आपने वो पूरा फॉर्मेट फॉलो किया है formal letter को तो आपको यहाँ पे वन मार्क फॉर्मेट के मिल जाते हैं। एक चीज़ और, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया है लेटर का, आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आया है और आप सिर्फ फॉर्मेट लिख के आ गए हो, तो आई एम सॉरी, ये रूल है, आपको कोई मार्क्स नहीं मिलेंगे। फॉर्मेट के मार्क्स मिलेंगे का मतलब ये होता है कि आपने पूरा लेटर लिखा है और फॉर्मेट में लिखा है, तब आपको उसके वन मार्क मिलेंगे। आपने अगर कुछ भी नहीं लिखा और सिर्फ फॉर्मेट लिख के आ गए हो, जो कि प्रॉपर ग्रामर में आपको दिया जाता है Writing Skills का, तो आई एम सॉरी, उसके कोई मार्क्स नहीं होते हैं। ओके, अब जो फॉर्मल लेटर्स होते हैं वो किस किन किन तरीके के होते हैं। एक होते हैं ऑफिशियल लेटर्स, एक होते हैं बिजनेस लेटर्स। एक होते हैं आपके ऑफिशियल लेटर्स और एक होते हैं आपके बिजनेस लेटर्स। अब जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं ये ऑफिशियल पर्पसेस के लिए लिखे जाते हैं, यानी किसी भी जॉब के इंसान को या आपके एम्प्लॉयर को या आपके बॉस को, उस पर्पस से। और जो बिजनेस लेटर्स होते हैं वो आप कब यूज करते हो? जब आप अपने बिजनेस में, अपने प्रोफेशन में किसी को कुछ भेज रहे हो, यानी कि आपने सामान की, प्रोडक्ट्स के आपने ऑर्डर किए है तो आपको वहाँ होलसेलर से सामान मिल रहा है, या आपने अगर ऑर्डर किया उसमें कुछ डिफेक्ट निकला है, या जैसा आपने ऑर्डर किया था वैसा आपके पास सामान नहीं आया, तो उस चीज़ों को जब आप लेटर के फॉर्म में लिखते हो तो वो होते हैं आपके बिजनेस लेटर्स। ओके, और ये दोनों तरीके के लेटर्स, चाहे ऑफिशियल हो चाहे बिजनेस लेटर्स हो, ये आपको 120 से 150 वर्ड्स में लिखने रहते हैं। अगर क्वेश्चन में मेंशन है वर्ड लिमिट तो गुड, अगर नहीं है तो आपको पता होना चाहिए कि 120 टू 150 वर्ड्स में आपको लेटर लिखना रहता है एग्जाम में। अब जो फॉर्मल लेटर्स होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था ऑफिशियल लेटर्स में होते हैं, उसमें बिजनेस लेटर्स होते हैं और कुछ एप्लीकेशंस होती हैं। एप्लीकेशंस आप किसको लिख सकते हो? जैसे आप स्कूल के लिए एप्लीकेशन, स्कूल में एप्लीकेशन लिख रहे हो, अपने कॉलेज में एप्लीकेशन लिख रहे हो, या किसी अपने ऑफिस में किसी को लेटर लिख रहे हो, या जॉब में अप्लाई करने के लिए आप लेटर लिख रहे हो, तो ये जो होते हैं ये एप्लीकेशंस होती हैं, तो ये सब आपके एप्लीकेशंस के अंदर आते हैं। अब जो ऑफिशियल लेटर्स होते हैं वो ये लेटर्स होते हैं। जब आप किसी, अ, किसी को ऑफिशियली जब आप लेटर लिखते हो तो ये होते हैं।
जैसे कि जब आप लेटर लिख रहे हो एडिटर को, एडिटर कौन होता है? न्यूज़पेपर या किसी मैगजीन का एडिटर। यानी कि जब आप किसी न्यूज़पेपर या मैगजीन में वो पर्सन जो एडिट करता है वो एडिटर होता है। अगर आप उसको लेटर लिखते हो कि भाई मेरा इशू है या मेरी कुछ प्रॉब्लम है, मैं चाहता हूँ कि आप अपने न्यूज़पेपर में या अपनी मैगजीन में मेरे इशू को छापो या प्रिंट करो, तो ये लेटर होता है newspaper to editor, letter to editor. ये किसी भी न्यूज़पेपर के एडिटर को भेज सकते हो, the Times of India, Dainik Bhaskar, Hindustan Times, किसी को भी आप भेज सकते हो। तो ये भी आपका जो लेटर टू एडिटर है ये ऑफिशियल लेटर में आता है। फिर आता है letter to police, bank manager, civic authority. किसी भी पुलिस ऑफिसर को आपको लेटर लिखना है, कोई बैंक मैनेजर को लिखना है, कोई सिविक अथॉरिटी, कोई बड़ी अथॉरिटी का ऑफिशियल पर्सन है, तो ये अगर आप इन लोगों को लेटर लिख रहे हैं तो ये सारे आपके ऑफिशियल लेटर्स होते हैं। फिर थर्ड टाइप का जो formal letter है वो है बिजनेस लेटर्स। ये वो लेटर होते हैं जब आप अपने बिजनेस में यूज करते हो और लोगों को भेजते हो। जैसे कि आपने अपने सामान का ऑर्डर किया है या अगर कोई दिक्कत आई है आपके सामान में, आपके प्रोडक्ट्स में, तो आपने कंप्लेन लेटर लिखा है। कंप्लेन करते हुए कि भाई सामान गलत आ गया है, डिफेक्टेड है, खराब चीज़ आ गई है, इस टाइप की। या लेटर टू इंक्वायरी। इंक्वायरी मतलब जब आपको अपने किसी बिजनेस में किसी भी पर्सन से कुछ चीज़ इंक्वायर करनी है, कुछ पूछना है, जब आप किसी से किसी चीज़ की इंक्वायरी लेते हो तो यानी आप उनसे किसी बारे में इंफॉर्मेशन लेते हो, तो लेटर टू इंक्वायरी भी हो सकता है कि अगर आप किसी से उनके प्रोडक्ट्स के बारे में पूछ रहे हो कि आप क्वालिटी बताओ कैसा है क्या, तो मैं आपसे खरीद लूँगी अपने अपने बिजनेस के लिए। तो लेटर टू इंक्वायरी, जब आप किसी से इंक्वायर करते हो यानी किसी से इंफॉर्मेशन सीख करते हो, तो ये डेफिनेटली श्योर है कि आपके पास सामने वाले से एक रिप्लाई भी आएगा, क्योंकि आपने इंक्वायरी के लिए उनको लेटर भेजा तो वो आपको रिप्लाई में आप, आपकी इंक्वायरी को भेजेंगे भी तो सही, आपके इन्फॉर्मेशन लिख के देंगे जो भी आपको नीड है इन्फॉर्मेशन की। तो ये सारे टाइप्स हैं आपके फॉर्मल लेटर्स के और उनके अंदर ये फर्दर बाइफिकेशंस हैं। अब हर टाइप ऑफ लेटर को हम अलग अलग पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे बिजनेस लेटर्स। formal letter के अंदर ही आपका बिजनेस लेटर आता है। अब बिजनेस लेटर तीन तरीके के हो सकते हैं, कंप्लेन, ऑर्डर या किसी चीज की इंक्वायरी। अब कंप्लेन किस चीज की हो सकती है? कंप्लेन हो सकती है किसी डिफेक्टिव प्रोडक्ट की। आपके पास प्रोडक्ट जो आया है वो डिफेक्टेड आ गया है यानी खराब आ गया है, तो आप उस बारे में उस बंदे को, उस पर्सन को लेटर लिख सकते हो। डेफिशिएंसी इन सर्विसेज, अगर सामने वाले ने आपको सही सर्विसेज प्रोवाइड नहीं किए तो उस बारे में भी आप कंप्लेन करते हुए उनको लेटर लिख सकते हो। फिर आता है ऑर्डर। ऑर्डर के अंदर अगर आपको कोई ऑर्डर प्लेस करना है सामानों का तो ये ऑर्डर लेटर होता है। अगर अपने ऑर्डर में आपको कुछ, आपने ऑर्डर कर दिया लेकिन अब आपको लग रहा है मुझे कुछ चेंजेस करने ऑर्डर में, कुछ चीज़ें मुझे नहीं चाहिए या कुछ चीज़ें मुझे और ऐड करानी है, तो जो चेंजेस होते हैं ऑर्डर में वो भी आपके ऑर्डर लेटर्स में ही आते हैं।
फिर आते हैं रिप्लाई टू ऑर्डर लेटर। हो सकता है सामने से कोई आपके पास ऑर्डर लेटर आया है तो आपको उनको रिप्लाई करना है, तो आप कैसे रिप्लाई करोगे उनके ऑर्डर से रिलेटेड, तो वो सब भी आपके ऑर्डर लेटर्स में आता है। फिर आता है डीले इन ऑर्डर। आपने अपने सामानों के लिए कुछ प्रोडक्ट्स की आपने ऑर्डर करी, लेकिन आपके पास जो आपने डेट बोली थी उस डेट तक आपके पास आपका सामान डिलीवर नहीं हुआ है, यानी कि डीले, देर हो गई आपका सामान आप तक पहुँचने में, तो आप फिर से उनको लेटर लिखोगे कि डीले हो गया है, मुझे सामान चाहिए, मुझे ज़रूरत है। तो all this delay in the order is also included in the order letters. Okay, फिर आते हैं इंक्वायरी लेटर्स, यानी वो लेटर्स जिसमें आप इंक्वायरी करते हो किसी से या किसी चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन लेते हो। तो आप किसी स्कूल में या किसी कॉलेज में किसी भी कोर्स की इंक्वायरी कर सकते हो, किसी भी सर्विस की इंक्वायरी कर सकते हो, या कोई भी प्रोडक्ट, आपको नया प्रोडक्ट अपने बिजनेस में लॉन्च करना है तो उस प्रोडक्ट के बारे में भी आप उनसे इंक्वायरी कर सकते हो, यानी कि उससे बारे, उसके, उससे related information you can seek from that person. So all these are included in your business letters. अब चाहे बिजनेस लेटर हो, चाहे ऑफिशियल लेटर हो, चाहे एप्लीकेशन हो, ये सब क्या है, ये सब आते हैं आपके formal letter के अंदर और सबका फॉर्मेट सेम होता है। यानी जो मैं अभी आपको फॉर्मेट बताने वाली हूँ formal letter का, वो बिजनेस लेटर में भी लग जाएगा, वो ऑर्डर, कंप्लेंट्स, पुलिस ऑफिसर को भी अगर आपको लेटर लिखना है, किसी को भी लिखना है, सब में यही सेम फॉर्मेट फॉलो होगा। बस क्वेश्चन के हिसाब से आपका कंटेंट चेंज हो जाएगा, यानी कि जो बॉडी आप लिख रहे हो। ओके, ये पूरा आपका फॉर्मेट है formal letter का। जब आप formal letter स्टार्ट करते हो लिखना तो सबसे पहले आप लिखते हो सेंडर्स एड्रेस, यानी जिसने ये लेटर सेंड किया है, यानी जिसने ये लेटर लिखा है उसका एड्रेस। अगर ये क्वेश्चन में मेंशन है तो आप वही लेटर का वही एड्रेस आप मेंशन करेंगे लेटर में, और नहीं है तो अपने हिसाब से बना के आप एक लेटर में एड्रेस लिखेंगे। फिर यहाँ पे जो गैप है इसका मतलब ये है कि यहाँ पे एक लाइन छूटेगी, यहाँ पे you have to leave one line in your paper. And फिर आप लिखेंगे डेट। अगर डेट क्वेश्चन में मेंशन्ड है तो वही डेट आएगी, अदरवाइज अपने हिसाब से आपको डेट मेंशन करनी पड़ेगी। अगेन यहाँ पे स्पेस है, यानी कि यहाँ पे एक लाइन छूटेगी। फिर उसके बाद आया है रिसीवर्स एड्रेस, जिस इंसान के पास ये एड्रेस, ये लेटर रिसीव हो रहा है, ये पहुँच रहा है जिसके पास, उस इंसान का लेटर। क्यों? क्योंकि अगर मैं लेटर पोस्ट पोस्ट बॉक्स में डाल के आऊँगी तो पोस्टमैन निकालेगा उस लेटर को, तो कहाँ पहुंचाएगा? जिस एड्रेस पे ये रिसीव होना है लेटर, वो एड्रेस लिखा होना बहुत ज़रूरी है। तो फिर आता है आपका रिसीवर, रिसीवर्स एड्रेस और फिर छूटती है आपकी एक लाइन। उसके बाद आता है आपका Subject, यानी बेसिकली एक हेडिंग।
ये सब्जेक्ट छोटा सा एक लाइन का होता है, एक लाइन में या कुछ वर्ड्स में आता है सब्जेक्ट। इसको आपको अंडरलाइन करके लिखना पड़ता है और बेसिकली आप इसको हेडिंग भी बोल सकते हो। जो पूरा आपका लेटर का टॉपिक है वो कुछ वर्ड्स यानी 3 से 4 वर्ड्स में आप उसको मेंशन कर देते हो कि किस सब्जेक्ट के ऊपर ये पूरा लेटर है आगे। तो आप सिर्फ सब्जेक्ट पढ़ लेते हो तो आपको एक आइडिया मिल जाता है कि किस टॉपिक के ऊपर ये लेटर है। तो सब्जेक्ट लिखा जाएगा यहाँ पे एंड उसके बाद अगेन एक लाइन छूटेगी। फिर आता है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन का मतलब होता है ग्रीटिंग्स। जैसे कि मैंने आपको बताया था इनफॉर्मल लेटर जो आप मम्मी पापा फ्रेंड्स अपने भी अपने किसी ओल्ड फ्रेंड या रिलेटिव को आप भेज सकते हो, तो उसमें आप dear aunty, dear mom, dear friend या फ्रेंड का नाम ये सब आप मेंशन कर सकते हो। बट अगर आप formal letter लिख रहे हो तो ये डियर नहीं आ सकता। आप, आप उस पर्सन का सिंपल नाम लिख दो या लिख दो रिस्पेक्टेड सर या मैडम। तो रिस्पेक्टेड सर अगर किसी मेल को आप लिख रहे हो और रिस्पेक्टेड मैडम अगर किसी फीमेल को लेटर जा रहा है, तो दोनों साथ में नहीं लिखना, एक ही चीज लिखनी रहती है। तो सैल्यूटेशन आपका यहाँ पे आता है। एंड then start होता है आपका body of the letter. Body of the letter यानी आपका जो लेटर का पूरा कंटेंट है वो अब यहाँ से आप लिखना स्टार्ट करते हो। और ये कितने पैराग्राफ्स में होता है कंटेंट? 3 पैराग्राफ्स। पूरे 3 पैराग्राफ्स में आपका ये पूरा कंटेंट आता है। और किस पैराग्राफ में क्या लिखना है वो मैं अभी आपको फर्दर बताऊंगी। उसके बाद एक लाइन छूटेगी यहाँ पे और फिर आता है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, यानी ये बस यहाँ पे आप अपना लेटर क्लोज करते हो यानी खत्म करते हो, थैंकिंग यू, योर्स फेथफुली या योर्स सिंसियरली, अपना नाम और अपना डेजिग्नेशन यानी कि आप क्या काम करते हो वो भी आप मेंशन करते हुए अपना लेटर क्लोज करोगे। So this was all about the format of the letter. Obviously salutation के बाद भी यहाँ पर एक लाइन छूटेगी, तो बेसिकली हर जगह लाइन छूट रही है। अब जैसे कि मैंने पिछला फॉर्मेट आपको समझाया, यहाँ पे मैंने आपको क्या बताई थी, डेट लिखते। तो डेट लिखने का भी एक तरीका होता है। डेट का एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है लिखने का। डेट 3 तरीके से लिखी जा सकती है। पहला 5.12.21, यानी पहले आप डेट लिख दो, फिर आप मंथ लिखो और फिर आप लिखो ईयर, और ये डॉट लगा लगा के आप सिर्फ नंबर फॉर्म में लिखो। तो पहला तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है, डेट लिखो आप नंबर फॉर्म में, मंथ आप लिखो स्पेलिंग्स में, और 21 यानी 2021 चल रहा है तो आप 2021 पूरा भी लिख सकते हो या सिर्फ 21 लिख सकते हो, दोनों सही जाएगा। तो दूसरा तरीका ये है। और तीसरा तरीका नंबर फॉर्म में लिखने का है, डॉट की जगह आप सिर्फ बीच में क्या लगा रहे हो, स्लैश लगा रहे हो, जैसे 5 12 21, 5 डेट, 12 मंथ एंड 21 आपका ईयर।
तो तीन तरीके से आप अपनी डेट्स लिख सकते हो। जो मेरा सही तरीका है, जो मैं फॉलो करती हूँ वो ये है। आप डेट लिखिए नंबर फॉर्म में, फिर बीच में आप क्या लिखेंगे, मंथ का नाम स्पेलिंग फॉर्म में, and then year again number form में। तो मैं जो फॉलो करती हूँ यूजुअली जो सही फॉर्मेट होता है वो यही है। तीनों आप कर सकते हो, गलत नहीं जाएगा, but I follow this one, okay. उसके बाद मैंने आपको इस पूरे फॉर्मेट में बताया था कि यहाँ पे आएगा आपका बॉडी ऑफ द लेटर, जो कि तीन पैराग्राफ्स में डिवाइडेड होता है। अब उन तीन पैराग्राफ्स में क्या लिखना है वो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। अब the matter of the letter is written here. अब बॉडी में क्या होता है, जो पूरे लेटर का मैटर होता है, जो आपका पूरा कंटेंट होता है वो यहाँ पर आता है। It is divided into three paragraphs. जैसे कि मैंने बताया था कि आपका पूरा जो कंटेंट है वो कितने पैराग्राफ्स में डिवाइड होना है, थ्री पैराग्राफ्स में। सबसे पहले आता है आपका पैराग्राफ वन। इसमें आप क्या करते हो, इसमें आप introduce yourself and the purpose of writing the letter in brief, यानी कि आप इसमें अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हो कि आप कौन हो और ब्रीफ में यानी शॉर्ट में बता रहे हो एक लाइन या दो लाइन में कि आप ये लेटर लिख क्यों रहे हो, क्या रीजन है आपके लेटर लिखने का। फिर आता है आपका पैराग्राफ टू। अगेन जैसे ही पैराग्राफ वन खत्म होगा तो आपको एक लाइन छोड़नी पड़ेगी एंड अपना पैराग्राफ टू स्टार्ट करोगे। इसमें you have to give a detail of the matter. अब ये पैराग्राफ थोड़ा सा बड़ा भी हो सकता है, थोड़ा लेंथी हो सकता है, depending on the word limit जो आपको एग्जाम में दी हुई है। और पूरे लेटर की जो सारी डिटेल्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट हर चीज, अ, लेटर में आपको मेंशन करनी चाहिए, वो सब आपके पैराग्राफ टू में आएगा। फिर एक लाइन छूटेगी एंड पैराग्राफ थ्री आएगा। उसमें क्या आएगा, conclude by mentioning what you expect from the editor. यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दिया है। बेसिकली आपको थर्ड पैराग्राफ में क्या देना है, कंक्लूड करना है, यानी कंक्लूजन देना है अपने लेटर को, आपको अब एंडिंग देनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लेटर टू एडिटर लिख रहे हो तो आप क्या कंक्लूजन दे सकते हो, जैसे you may want him to highlight the issue in your newspaper और मैगजीन। तो आप उसको बता रहे हो कि इसमें आप कैसे कंक्लूड करोगे, आप उसको ये लिखोगे बताते हुए कंक्लूजन में कि आप चाहते हो कि आपका जो इशू है वो अपने न्यूज़पेपर या अपने मैगजीन में हाईलाइट करें और लिखें। तो ये सब चीजें आप कंक्लूजन में लिख सकते हो, जो कि आता है पैराग्राफ नंबर थ्री में। सो, वो सब हमने क्या पढ़ा, पूरा हमने अपना फॉर्मेट कवर किया जिसमें कहाँ लाइंस छूटनी है, बॉडी में कितने पैराग्राफ्स आते हैं, उन पैराग्राफ्स में क्या मेंशन होता है, डेट कैसे लिखनी है, ये सब हमने अभी कंप्लीट किया। अब हम स्टार्ट करेंगे टिप्स फॉर बिजनेस लेटर्स। जब आप बिजनेस लेटर्स लिखते हो तो क्या टिप्स हैं, क्या वो चीजें हैं, क्या वो पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखनी पड़ेंगी and you have to keep it in your mind so that exam में आपसे कोई मिस्टेक ना हो। सो टिप्स ये हैं, अंडरलाइन द सब्जेक्ट। जो सब्जेक्ट आप लिख रहे हो उसको आप अंडरलाइन कर दो ताकि वो हाईलाइट होके दिखे कि किस टॉपिक में, किस बारे में ये लेटर लिखा जा रहा है। Abbreviations and short forms must be avoided. This point is very important. जो एब्रीविएशंस होते हैं यानी जो शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं एग्जाम में, वो हमको यहाँ पे नहीं लिखने रहते, क्योंकि एक formal letter है, ये किसी बड़ी बिजनेस अथॉरिटी को या किसी बड़े ऑफिशियल पर्सन को लेटर जा रहा है, तो शॉर्ट फॉर्म्स या फिर कोई भी लोकल लैंग्वेज इस तरीके की लैंग्वेज नहीं लिखी जाएगी, बिल्कुल क्लियर एंड प्रिसाइज लैंग्वेज लिखी जाएगी without short forms. To the point, clear and precise. Again एकदम पॉइंट पे जो आप रहेंगे, यानी कि आपको जो बात कहनी है उसको क्लियरली बताएंगे और मेंशन करेंगे, कोई इधर उधर की बातें गप्पे नहीं लड़ाना है लेटर में। एंड सिंपल लैंग्वेज, कोई भी complex words, difficult words, sentences आपको यूज नहीं करना है, सिंपल लैंग्वेज यूज करना है, क्योंकि एक ऑफिशियल इंसान के पास जा रहा है, वो पढ़, उसके पास टाइम नहीं है आपका पूरा इतना बड़ा राम कहानी पढ़ने का। वो क्या करेंगे, वो सिंपल आपका लेटर रीड करेंगे शॉर्ट में, उनके पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं पढ़ने के लिए, तो आपको शॉर्ट सिंपल अपना लेटर लिखना है depending upon the word limit given in the question. अब यहाँ मैं कुछ आपको एग्जाम्पल्स बता रही हूँ formal letter के, यानी हम बिजनेस लेटर्स के, ऑफिशियल लेटर्स के, कंप्लेन, ऑर्डर, इंक्वायरी, हर तरीके का एक एक लेटर का एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे कवर करा रही हूँ, ताकि आपको एक कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग मिल जाए कि लेटर आखिर फॉर्मेट के हिसाब से लिखते कैसे हैं और एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे आते हैं। अब मैंने जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूंगी और बताऊंगी, ये कहीं ना कहीं से सीबीएसई के किसी ना किसी क्वेश्चन पेपर से उठाए गए हैं, तो ये सारे लेटर्स जो है इंपॉर्टेंट हैं। ओके, फर्स्ट हम क्या स्टडी कर रहे हैं, हम बिजनेस लेटर्स स्टडी करेंगे। मैं आपको बिजनेस लेटर्स के कुछ एग्जाम्पल समझाऊंगी and then we will come on to the official letters. अब क्वेश्चन सबसे पहले हम जो करें वो ये है, यू आर वैजंती या विजय फ्रॉम प्रकाशम नगर, सिकंदराबाद, आंध्र प्रदेश। तो आपको क्वेश्चन में बताया जा रहा है कि आप या तो वैजंती हो या विजय हो, यानी जब आप जब आप लेटर लिखना स्टार्ट करोगे तो अगर आप लड़की हो तो अपना नाम वैजंती लिखना है, अगर आप लड़के हो तो आपको अपना नाम विजय लिखना है। और आपको आपका एड्रेस दे दिया गया है, यानी कि प्रकाशम नगर, सिकंदराबाद, आंध्र प्रदेश, ये एक सेंडर्स एड्रेस है। आप लेटर सेंड करोगे तो सेंडर्स एड्रेस यानी कि क्वेश्चन में गिवन है, आपको अपने मन से नहीं लिखना है। ओके, तो आपको नाम बता दिया गया है आपका क्वेश्चन में और आपको आपका एड्रेस बता दिया गया है। Write a letter to Book Heaven store requesting home delivery of the books. आप लेटर किसको लिख रहे हो? बुक हेवन स्टोर, ये एक बुक स्टोर का नाम है और आप उनको क्या कर रहे हो, रिक्वेस्ट कर रहे हो कि जो भी आपने बुक्स और जो स्टेशनरी का सामान ऑर्डर किया है वो आपको होम डिलीवरी कर दें। And art materials you had order telephonically, तो आपने उनको टेलीफोन पे कुछ बुक्स, कुछ स्टेशनरी का आइटम्स, कुछ आर्ट के कुछ कुछ मटेरियल आपने उनको क्या किया है, टेलीफोन पे ऑर्डर कर दिया और अब आप उनको लेटर लिख के बोल रहे हो कि जो भी मैंने ऑर्डर किया आप इसकी होम डिलीवरी मुझे करा दो।
Share the reason for being unable to pick up the goods in person. और ऑल्सो आपको इस लेटर में वो रीजन शेयर करना है कि आप क्यों नहीं खुद जाकर अपना जो ऑर्डर का सामान है पिकअप कर पा रहे हो और क्यों चाहते हो कि वो आपको होम डिलीवरी कर जाए पूरे गुड्स इन पर्सन यानी, अ, individually. Confirm your address details and a convenient time slot. आपको एड्रेस में अपना, आपको लेटर में अपना एड्रेस डिटेल्स देनी है कि इस एड्रेस पे मुझे बुक्स डिलीवर आपको करानी है, तो अपनी एड्रेस डिटेल्स आपको देनी है और कन्वीनियंट टाइम स्लॉट यानी कितने बजे आप घर पे रहेंगे तो वो आके आपको डिलीवरी कर जाए बुक्स की, तो सही टाइम पे आपको मेंशन करना है। So this is the question. अब इसको पूरा फॉर्मेट में लिखना कैसे है वो आइए हम स्टडी करते हैं। तो ये आपका लेटर इस तरीके से स्टार्ट होता है। सबसे पहले हमारा फॉर्मेट में क्या आता है, सेंडर्स एड्रेस। तो ये रहा सेंडर्स एड्रेस हमारा। तो सेंडर्स एड्रेस क्वेश्चन में गिवन था, तो वो ये रहा प्रकाशम नगर, सिकंदराबाद, आ-, आंध्र प्रदेश। ओके, आंध्र प्रदेश। अब आपको बुक हेवन स्टोर का भी एड्रेस लिखना पड़ेगा, यानी वो एक रिसीवर है, तो आपको सिकंदराबाद का ही आपको कोई एड्रेस देना पड़ेगा, क्योंकि ऑब्वियसली जिस शहर में आप रह रहे हो उसी शहर से आपने बुक्स और सामान ऑर्डर किया था, तो उसी शहर का भी आप रिसीवर्स एड्रेस दोगे। उससे पहले आप यहाँ पे एक लाइन छोड़ोगे और फिर आएगी आपकी डेट, जो कि इस फॉर्मेट में होनी चाहिए ट्वेल्थ अक्टूबर 21, या जो भी मैंने आपको स्टैंडर्ड 3 फॉर्मेट बताए थे। फिर एक लाइन छूटेगी, ये तो आ गई आपकी डेट, फिर एक लाइन छूटेगी, यहाँ पे आएगा आपका रिसीवर्स एड्रेस, यानी वो इंसान जो आपका लेटर रिसीव कर रहा है, यानी जिसको आप अपना लेटर लिख रहे हो। तो किसको लिख रहे थे आप, बुक हेवन स्टोर को लिख रहे थे, या आपने नाम लिख दिया बुक, अ, बुक स्टोर का, और उसका एड्रेस में आप बस लिख दोगे सिकंदराबाद आंध्र प्रदेश। क्यों? क्योंकि उसी शहर का वो इंसान है, उसी शहर में वो बुक स्टोर भी है और आप भी रहते हो। फिर एक लाइन छूटेगी यहाँ पे, यस। फिर क्या आता है, फिर आता है आपका Subject. Subject मैंने आपको बताया ही था आपको क्या करना है, अंडरलाइन करना है हमेशा Subject ताकि वो हाईलाइट हो। तो आपने Subject लिखा और क्या लिखा, request for home delivery of order. तो इस Subject को पढ़ के हमें ये समझ में आ रहा है कि जो भी इंसान ये लेटर लिख रहा है वो जो उसने जो ऑर्डर किया है उसकी होम डिलीवरी चाहते हैं, तो उस बारे में ये Subject है। ओके, फिर एक लाइन छूटेगी और ये आ गया आपका सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन यानी सर, मैडम या रिस्पेक्टेड सर। आप यहाँ पे रिस्पेक्टेड सर भी लिख सकते हो, लेकिन हम यहाँ इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्यों, क्योंकि आप बुक स्टोर वाले को रिस्पेक्टेड क्या बोलना, आप सिंपली उसको सर भी बोल सकते हो। तो यहाँ पे सैल्यूटेशन यानी जो आपने ग्रीटिंग्स करी उसमें सिंपल आपने सर लिख दिया है। ओके, अब यहाँ से आपका स्टार्ट होता है main body of the letter, यानी जो आपका मेन कंटेंट है। तो मैंने आपको बताया था 3 पैराग्राफ्स में होगा, जिसमें से फर्स्ट पैराग्राफ ये स्टार्ट हो चुका है। इसमें आप क्या बताओगे, इसमें आप खुद को इंट्रोड्यूस करोगे और ब्रीफ में यानी शॉर्ट में आप लेटर क्यों लिख रहे हो वो मेंशन करोगे।
तो I am Vaijanti, a resident of Prakasham Nagar. Yesterday I placed an order for some articles of stationery, books and art material on the phone for pickup. तो आप बता रहे हो कि मैं वैजंती हूँ और मैं प्रकाशम नगर की रेजिडेंट हूँ, यानी रहने वाली हूँ। कल मैंने फ़ोन पे आपको स्टेशनरी के कुछ आर्टिकल्स, कुछ बुक्स और कुछ आर्ट मटेरियल फ़ोन पे मैंने ऑर्डर किया था। Unfortunately I am unable to come to the store to pick up my order due to bad health. और अब आप रीज़न भी बता रहे हो कि मैं इसीलिए नहीं आ पा रही हूँ अपना ऑर्डर पिकअप करने के लिए, क्यों? क्योंकि मेरी बैड हेल्थ है, यानी अभी मेरी तबीयत खराब है। अभी फर्स्ट पैराग्राफ कंटिन्यू ही हो रहा है। Therefore I request you to get the below mentioned order, the order delivered at my residence on the date and time mentioned below. तो इसमें आप रिक्वेस्ट कर रहे हो कि मैं चाहती हूँ कि जो मैंने ऑर्डर, जो मेरा ऑर्डर की जो मेरी डिटेल्स हैं, मुझे मेरे घर पे ही आप होम डिलीवरी करा दो, और डिटेल्स वो बता रही है। तो अब सेकंड पैरा यहाँ से स्टार्ट होता है। सेकंड पैरा में क्या होती है, पूरी डिटेल्स होती हैं आपके लेटर के बारे में। तो बस वो डिटेल्स बता रही है, बता रही है कि मुझे NCERT क्लास 9th की टेक्स्ट बुक चाहिए एक सेट, लॉन्ग बुक्स चाहिए set of 5 pieces, gel pens चाहिए ब्लू कलर की इंक में, सेट ऑफ 10 पेन्स, और उसमें कितनी पेन्स होनी चाहिए, 10 पेन्स होनी चाहिए। स्केच बुक 100 पेजेस की चाहिए 1 पीस, एंड वाटर कलर्स चाहिए जिसमें पैक ऑफ 24 शेड्स हैं। तो इस सेकंड पैराग्राफ में आप क्या बता रहे हो, डिटेल्स बता रहे हो अपने लेटर की। अब थर्ड पैराग्राफ में आप क्या बताओगे, आप अपना पैराग्राफ को कंक्लूड करोगे, यानी कि आप अपना टाइम एड्रेस सब बताओगे और चाहोगे कि वो आपको डिलीवर करा दे। तो kindly get the order delivered on thirteen October. आपने डेट बता दी कि आपको इस डेट पे आपको अपना ऑर्डर डिलीवर्ड चाहिए between 2 P M to 8 P M. आपने यहाँ पे टाइम भी बता दिया कि 2 बजे से 8 बजे के बीच में मुझे अपना ऑर्डर अपने घर पे डिलीवर्ड चाहिए। At flat number 22 Vishwas tower Prakasham Nagar. आपने अपना address, complete address, complete address भी बता दिया जहां पे आपको अपना ऑर्डर चाहिए। I will make the payment through UPI. अब ऑब्वियसली वो आपके घर पे आपको किताबें पहुंचा रहे हैं, सामान पहुंचा रहे हैं, तो पेमेंट तो करोगे, तो किस मोड से आप उनको पेमेंट करोगे ये भी बता रहे हो। यूपीआई यानी बैंक ट्रांसफर के थ्रू आप करोगे, यानी कि आप उनसे बोल रहे हो कि मैं बैंक अकाउंट में आपके पैसे पहुंचा दूंगी। Please share the required details. तो आप अपने मुझे रिक्वायर्ड डिटेल्स जो भी, जो भी हैं आपके बैंक की वो मुझे दे दो, तो आपके अकाउंट में मैं पैसे पहुंचा दूंगी। तो ये आप उनको पूरा बता रहे हो। तो यहाँ पे थर्ड पैरा जो आपका बॉडी का कंटेंट है वो खत्म होता है एंड एक लाइन छूटेगी और अब आप, आपका क्या हो रहा है, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। अब आप, आप बेसिकली अपना ऑर्डर, अपना लेटर जो है वो क्लोज कर रहे हो। तो कैसे करोगे आप, थैंक यू, योर सिंसियरली, अपना नाम और फोन नंबर। फोन नंबर लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ ऐसे एक्स एक्स लगा दो, दैट्स इट। अपना फोन नंबर या फिर कुछ भी गलत नंबर डाल दो। तो ये आपकी हो गई है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज।
ओके, सो ये आप इस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा और इस तरीके से पूरा फॉर्मेट यूज करके आपको अपना पूरा लेटर लिखना है। अगर ये सब कुछ आपने सही लिखा तो आपको फुल मार्क्स मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी एक तरीके का बिजनेस लेटर ही है, लेकिन ये किस टॉपिक पर है? कंप्लेंट इन ऑर्डर रिसीव्ड। अब कंप्लेंट इन ऑर्डर रिसीव्ड यानी कि आपने कोई चीज ऑर्डर करी और अब वो ऑर्डर आपके पास रिसीव हो गया, आ गया, उसमें कुछ कंप्लेंट है आपको, यानी कुछ दिक्कत आई है ऑर्डर में जिसकी वजह से आप ये लेटर लिख रहे हो, तो उसके बेस, उसके ऊपर ये क्वेश्चन है। तो यू आर आनंद कुमार और अनंत कुमारी। अब आपका नाम यहाँ पे मेंशन कर दिया, अगर आप बॉय हो तो आनंद कुमार अपना नाम लिखो, अगर आप गर्ल हो तो अनंत कुमारी लिखो। Sports incharge Greenland public school Goregaon. तो आप कौन हो? आप स्पोर्ट्स इंचार्ज हो ग्रीनलैंड पब्लिक स्कूल के, जो कि गोरेगांव में है ये स्कूल। तो यहाँ पे आपको बता दिया गया है कि आप कौन हो और आप कहाँ से आए हो, आपको मेंशन्ड है क्वेश्चन में। You ordered some sports goods from Bhalla sports Andheri Mumbai, और आपने कुछ स्पोर्ट्स से रिलेटेड गुड्स यानी कि कुछ सामान ऑर्डर किए हैं भल्ला स्पोर्ट्स अंधेरी मुंबई से। आप गोरेगांव में हो यानी आप भी मुंबई में हो और वहीं से ही आपने मुंबई से ही कुछ स्पोर्ट्स गुड्स ऑर्डर किए हैं। When the consignment was open, you found that the contents did not tally with those you had ordered. जब कंसाइनमेंट, जब ऑर्डर आपके पास डिलीवर हुआ और आपने ओपन किया तो आपने ये देखा कि जो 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 चीज़ें आपने ऑर्डर करी थी वैसी टैली नहीं हो रही, यानी वो मैच नहीं हो रही, यानी कुछ चीज़ें कम या ज़्यादा हैं। Write a letter of complaint in 120 to 150 words. अब आपको लेटर लिखना है उस पर्सन को कंप्लेन करते हुए कि क्या चीज़ें मिसिंग है, कितने वर्ड्स में, 120 टू 150 वर्ड्स। सो अब देखते हैं हम पूरा इसका सोल्यूशन कि कैसे इस लेटर को हम लिखेंगे। तो अगेन हमें वही फॉर्मेट फॉलो करना है। मैंने जैसा कि आपको बताया था कि, अ, format of formal letter हमेशा सेम होगा और उसी फॉर्मेट को हमें बिजनेस लेटर्स, ऑफिशियल लेटर्स, जो भी आपको formal, formal letter लिखना है सब में यही फॉर्मेट फॉलो होगा। तो again Greenland public school Goregaon, ये आपका आ गया senders address, S A mean senders address. फिर एक लाइन छूट के आपकी डेट आ गई एंड then उसके बाद एक लाइन छूटेगी, उसके बाद आपका आ गया रिसीवर्स एड्रेस जो कि है भल्ला स्पोर्ट्स अंधेरी मुंबई। तो ये आ गया आपका रिसीवर्स एड्रेस एंड उसके बाद एक लाइन आप लीव करेंगे एंड then आपका आएगा Subject. Subject जैसे कि मैंने आपको बताया था हमेशा आपको अंडरलाइन करना है। Complain against wrong consignment, wrong consignment means जो ऑर्डर आपने दिया था और जो अब आपके पास वो डिलीवर, डिलीवर हुआ तो वो गलत आ गया आपके पास, उसमें चीज़ें गलत थी या फिर मैच नहीं हो रही थी, टैली नहीं हो रही थी। सर बोल के आपने क्या शो किया, आपने सैल्यूटेशन दिया, यानी सिंपल सर लिखेंगे आप यहाँ पे। उसके बाद आपका स्टार्ट होता है बॉडी, यानी कि जो आपका कंटेंट है मेन लेटर का वो आपका स्टार्ट होगा, जो कि 3 पैराग्राफ्स में होगा, जिसमें से फर्स्ट पैराग्राफ ये है, I am Anant Kumari, sports incharge, Greenland public school.
Goregaon. Yesterday I received a consignment of sports items ordered from your shop. The articles are not as per your order. तो सबसे पहले आप खुद को इंट्रोड्यूस कर रहे हो और आप बता रहे हो कि मैं अनंत कुमारी हूँ, स्पोर्ट्स इंचार्ज हूँ ग्रीनलैंड पब्लिक स्कूल गोरेगांव की, और मैंने कुछ, अ, कुछ मुझे कुछ कंसाइनमेंट, कुछ मुझे ऑर्डर मिला है कल जो मैंने आपके स्टोर से ऑर्डर किया था, और जो इसमें आर्टिकल्स हैं, जो उस ऑर्डर में आर्टिकल्स आए हैं मेरे पास, वो एज पर दी ऑर्डर नहीं है, यानी जैसा मैंने ऑर्डर किया था वैसी सेम चीज़ें मेरे पास नहीं आई हैं। तो फर्स्ट पैराग्राफ में आपने खुद को इंट्रोड्यूस किया और ब्रीफ में आपने अपनी प्रॉब्लम इंट्रोड्यूस कर दी। सेकंड पैराग्राफ, अब आप पूरी डिटेल्स दोगे। Therefore I request you to get the articles replaced with the ones ordered at the earliest. तो अब आप उनको रिक्वेस्ट कर रहे हो कि जो मैंने पहले ऑर्डर किया था आपको, वही आर्टिकल्स, वही सामानों से मुझे रिप्लेस करो और दूसरे सामान अपने वापस ले जाओ। The tennis balls, basket balls and volleyballs should be of Yonex brand only. अब जो टेनिस बॉल्स, बास्केट बॉल्स और वॉलीबॉल्स आपने ऑर्डर की थी वो योनिक्स नाम की ब्रांड कंपनी की ही होनी चाहिए। The tennis court net should be of a decent brand. और जो टेनिस कोर्ट की जो नेट होती है वो आपने बोला कोई डिसेंट ब्रांड यानी कोई अच्छी खासी ब्रांड की ही होनी चाहिए। The one which received is unbranded, क्योंकि जो आपको मिल गई अभी ऑर्डर में वो अनब्रांडेड है यानी नॉन ब्रांडेड टेनिस नेट है, आपको किसी डिसेंट ब्रांड की ही चाहिए। Also the yoga mats should be of Tegofit brand only. अब जो योगा मैट्स आई हैं आपके पास वो भी गलत आ गई, तो आप उनको लिख रहे हो कि मुझे टेगोफिट नाम की जो ब्रांड है, जो कंपनी, उसी की ही मुझे योगा मैट्स चाहिए। फिर एक लाइन लीव करके आप अपना थर्ड पैराग्राफ दोगे और इसमें अब आप अपना आप कंक्लूजन दोगे। Kindly get the order delivered by thirteen October. अब आपने बता दिया कि मुझे ऑर्डर थर्टीन अक्टूबर को चाहिए, आपने डेट बता दी यहाँ पे और टाइम बता दोगे between ten A M to four P M. आपने अपना टाइम भी मेंशन किया कि मुझे इस टाइम से इस टाइम के बीच में मुझे ऑर्डर्स आप रिप्लेस करके भेज देना। और कहाँ भेजना है, स्कूल ऑफिस, जो ग्रीनलैंड पब्लिक स्कूल का जो स्कूल ऑफिस है वहाँ पे। तो आपने वेन्यू यानी जगह भी बता दी, प्लेस भी बता दी आपने कि किस जगह आपको ऑर्डर रिप्लेस होके चाहिए, ग्रीनलैंड पब्लिक स्कूल गोरेगांव। फिर एक लाइन छूटेगी और आप अपना कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज दोगे जैसे थैंकिंग यू, योर सिंसियरली। फिर आप अपना नेम बताओगे, फिर आप बताओगे अपना डेजिग्नेशन। डेजिग्नेशन यानी आप उस जगह पे क्या काम करते हो, आपका क्या प्रोफेशन है। तो ग्रीनलैंड पब्लिक स्कूल में आप स्पोर्ट्स इंचार्ज हो और लास्ट में आपका फ़ोन नंबर, आप अपना कोई भी रॉन्ग गलत नंबर मेंशन कर दो या सिर्फ इस तरीके से एक्स लगा दीजिए आप। तो यहाँ पे हमारा ये वाला लेटर होता है ख़त्म। अब नेक्स्ट लेटर देखते हैं। ये भी एक तरीके का बिजनेस लेटर ही है, बट क्या है, इंक्वायरी अबाउट द कोर्स। ये एक इंक्वायरी लेटर है, यानी आप किसी कोर्स के बारे में इंक्वायरी ले रहे हो किसी स्कूल से या किसी कॉलेज से, आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए उनसे, तो उसके लिए आप ये लेटर लिख रहे हो। यूजुअली इंक्वायरी लेटर्स एग्जाम में आते हैं। तो इसका एग्जाम्पल कुछ इस तरीके से आएगा क्वेश्चन, यू आर मिसेज या मिस्टर गुप्ता। आपको मेंशन कर दिया कि अगर आप बॉय हो तो आप मिस्टर गुप्ता हो और अगर आप गर्ल हो तो आप मिसेज गुप्ता हो। अगर एग्जाम में नाम मेंशन ना हो तो आप अपना खुद का कोई सा भी नाम लिख सकते हैं।
Your son is a student of class 12th and wants to pursue a course in mass communication. तो आप मिस्टर या मिसेस गुप्ता हो, आपका बेटा कौन सी क्लास में है? ट्वेल्थ क्लास में है, और वो ट्वेल्थ के बाद किस कोर्स में जाना चाहता है? मास कम्युनिकेशन का जो कोर्स है वो परस्यू करना चाहता है, यानी कि स्टार्ट करना चाहता है। Write a letter in 120 to 150 words, आपको वर्ड लिमिट दे दी है लेटर की कि इतने लेटर वर्ड लिमिट में आपको अपना लेटर लिखना है। To the dean institute of mass communication university of Delhi seeking information about the course. तो आप लेटर किसको लिख रहे हो? आप डीन को, यानी हेड जो है इंस्टीट्यूट ऑफ मास कम्युनिकेशन के यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के, उनको आप लेटर लिख रहे हो। तो आपको ये क्या मिल गया है? आपको रिसीवर्स एड्रेस मिल गया है क्वेश्चन में कि इनको आपको लेटर लिखना है, तो इन्हीं का आप, इन्हीं को लेटर रिसीव होगा जब आप लिखोगे, तो रिसीवर्स एड्रेस आपको दिया है। और आप उनसे लेटर में क्या कर रहे हो? Seeking information about the course. Seeking यानी आप उनसे इंफॉर्मेशन निकलवा रहे हो कोर्स, मास कम्युनिकेशन कोर्स के बारे में। एडमिशन प्रोसीजर, कैसे मास कम्युनिकेशन कोर्स में एडमिशन लेना है ये भी आप लेटर में पूछोगे। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि क्या एज होनी चाहिए, क्या आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या क्या आपने कोर्स कंप्लीट किए होने चाहिए मास कम्युनिकेशन का कोर्स करने के लिए। तो वो फीस स्ट्रक्चर, कितनी फीस लगेगी कोर्स करने के लिए, हॉस्टल फैसिलिटीज है नहीं है वहाँ रहने की, प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज यानी कि ये कोर्स करने के बाद आपके बेटे की कहीं प्लेसमेंट यानी कहीं पे वो प्लेस होगा कि नहीं होगा, कहीं उसकी नौकरी अच्छी जगह लगेगी नहीं लगेगी, और एक्सेट्रा, यानी कि इसके अलावा भी कोई और इन्फॉर्मेशन आपको सीख करनी है तो वो आप इस लेटर के थ्रू पूछेंगे। तो ये एक इंक्वायरी लेटर है जिसमें आप सारी इन्फॉर्मेशन किसी से इंक्वायर कर रहे हो यानी कि ले रहे हो। तो कैसे लिखेंगे इसको भी एग्जैक्टली सेम formal letter के फॉर्मेट में लिखेंगे। सबसे पहले आप सेंडर्स एड्रेस, सेंडर्स एड्रेस यानी लेटर कौन सेंड कर रहा है, मिसेस गुप्ता सेंड कर रही है फॉर एग्जांपल, तो उनका एड्रेस गिवन नहीं था तो आप अपना खुद का एड्रेस लिख दो, जैसे 302 high life apartments Malad Mumbai, any address. एक लाइन छूट के आपकी डेट आएगी एंड एक लाइन छूट के आपका ये आएगा पूरा रिसीवर्स एड्रेस जो कि ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन था। Dean institute of mass communication university of Delhi, और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली कहाँ है? न्यू दिल्ली में, तो वो आपने लिख दिया। फिर एक लाइन छोड़ के छोड़ के आप क्या लिखेंगे? Subject लिखेंगे, यानी किस टॉपिक पे बेसिकली स्मॉल हेडिंग देंगे कि किस टॉपिक पे पूरा लेटर होने वाला है और उसको आपको अंडरलाइन करना है। तो आपका Subject है inquiry for course in bachelor of mass communication, इस कोर्स के बारे में कुछ इंक्वायरी करनी है, उस, उससे ही रिलेटेड ये पूरा लेटर रहेगा, तो वो आपने Subject में मेंशन कर दिया। अब फिर आप क्या देंगे? सैल्यूटेशन, यानी कि आप सर भी बोल सकते हैं और यहाँ पे आप रिस्पेक्टेड सर भी लिख सकते हैं।
दोनों चीजें आप लिख सकते हैं, या तो सर या तो रिस्पेक्टेड सर, दोनों चीजें सही, क्योंकि अब आप डीन को लिख रहे हैं तो आप रिस्पेक्टेड भी लिख सकते हैं जो कि सही है। फिर आपका first paragraph of body start होता है और आप लिखेंगे I am Mrs Gupta, M O Saransh Gupta. M O यानी कि मदर ऑफ, अगर फादर हो, अगर आप मेल हो और आप मिस्टर, मिस्टर गुप्ता लिख रहे हो तो आप एफ ओ लिख सकते हो इस तरीके से कैपिटल्स में स्लैश लगा के, यानी कि father of Saransh Gupta. My son is studying in class 12th and wants to pursue mass communication. तो आप बता रहे हो कि मेरा बेटा ट्वेल्थ क्लास में और उसको मास कम्युनिकेशन का कोर्स करना है उसके बाद। So I am writing to you to inquire about the said, to inquire about the said course. तो मैं इसीलिए आपको लेटर लिख रही हूँ कि जो मैंने कोर्स के बारे में सेड है यानी लिखा हुआ है मास कम्युनिकेशन, उसके बारे में इंक्वायरी के लिए मैं ये पूरा लेटर लिख रही हूँ। Kindly give me the following details. अब ये जो फॉलोइंग डिटेल्स जो कि सेकंड पैरा में डिटेलिंग होती है उसके बारे में आपको वो पूछ रही है। तो डिटेल्स क्या है, वो मदर पूछ रही है I want to know the course content, कि कोर्स का कंटेंट क्या है, कोर्स में क्या-क्या चीज़ें हैं जो पढ़नी पड़ती हैं, कोर्स ड्यूरेशन कितना टाइम लगेगा, छः महीने, एक साल, दो साल, क्या ड्यूरेशन है कोर्स की, फीस स्ट्रक्चर कितनी फीस लगेगी ये कोर्स करने में, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यानी कि कितनी एज होनी चाहिए ये कोर्स करने के लिए, admission procedure for the business mass communication course, इस कोर्स को करने के लिए एडमिशन का क्या प्रोसीजर है, यानी कि स्टेप बाय स्टेप आप मुझे बताइए कि पहले आपको ये डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, फिर आपको कॉलेज आना पड़ेगा, फिर ऐसा करना पड़ेगा, फिर साइन करनी पड़ेगी, फिर फोटो लगाना पड़ेगा, पासपोर्ट साइज फोटो। तो ये सारी जितने भी आपकी प्रोसीजर एडमिशन के टाइम की वो भी इसमें आप पूछ रहे हो। Also information on hostel availability will be required. Hostel कितना है, क्या हॉस्टल में रहने की फैसिलिटीज़ है, यानी खाना मिलता है नहीं मिलता है, अंदर जाने की और बाहर आने की हॉस्टल से टाइमिंग क्या है, फीस कितनी है हॉस्टल में रहने की, सब कुछ आपको मेंशन करना है। Also I want to know about the placement opportunities, placement opportunities that will be available to my son once he completes the course. तो जैसे ही ये बिजनेस मास कम्युनिकेशन का कोर्स कंप्लीट होगा, मेरे बेटे को कहीं अच्छी जगह नौकरी या जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी, या कोई अच्छी प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं या नहीं है इस फील्ड में, ये सब चीज़ें भी इसमें आपको मेंशन करनी पड़ेगी, यानी ये सब चीज़ें आप पूछ रहे हो डीन से। ओके, अब थर्ड पैराग्राफ और लास्ट पैराग्राफ होता है आपके बॉडी का जिसमें आप कंक्लूड कर रहे हो। तो अब आप उसमें कह रहे हो kindly give any additional information that you think is required. Also इन सारी चीज़ों के अलावा अगर डीन से आप बोल रहे हो कि अगर आपको कोई और एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो आपको लगता है कि रिक्वायर्ड है, जो ज़रूरी है मेरे लिए, वो प्लीज़ आप इसमें मेंशन कर दीजिएगा। Please reply with the same at the earliest so that I can make a fair decision. Also लिख रहे हो आप इसमें कि जितनी जल्द हो सके आप मुझे प्लीज़ इन्फॉर्मेशन दीजिए ताकि मैं अपना फेयर डिसीजन ले पाऊँ, यानी कि अपने बेटे के लिए सही टाइम पे सही डिसीजन ले लूँ। एंड then आप ये कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज कर रहे हो। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज के अंदर क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में आप thank you बोल रहे हो, your sincerely Mrs Gupta, phone number. चाहो तो आप यहाँ पे लिख सकते हो मदर ऑफ सारांश गुप्ता। आप यहाँ पे मदर ऑफ सारांश गुप्ता नहीं भी लिखोगे तो चलेगा, क्योंकि अभी सारांश गुप्ता उनके कॉलेज का स्टूडेंट है नहीं, तो वो सारांश गुप्ता को नहीं जानते, तो आप नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। अब ये नेक्स्ट बिजनेस लेटर है जो हम कर रहे हैं। Okay, you are Tripti, head girl of G G D D S D school Amritsar. अब बता दिया कि आप कौन हो, तृप्ति हो, और कौन हो, G G D S G G D S D school Amritsar की आप हेड गर्ल हो। Write a letter to Chamcham caterers Mall Road Amritsar to find out the rates of class 12 farewell party. Inquire about the per head charges, service charges and advance to be paid. तो अगेन इंक्वायर अबाउट यानी कि अगेन ये क्या है, ये एक इंक्वायरी लेटर है जो कि आप किसी से पूछ रहे हो। तो आप तृप्ति हो, इस स्कूल की हेड गर्ल हो आप, और चमचम केटरर्स जो मॉल रोड अमृतसर में उसको आप लेटर लिख रहे हो। क्यों लिख रहे हो? क्योंकि आपका, आप ट्वेल्थ में हो, आपका फेयरवेल पार्टी होने वाली, तो आप फेयरवेल पार्टी से रिलेटेड जो भी चीज़ें आपको उनसे पूछनी है वो पूछ रहे हो कि क्या पर हेड रेट लगाओगे आप प्लेट्स का, और क्या सर्विस चार्जेस, चार्जेस लोगे, और अगर कोई एडवांस देना है आपको, अगर हमने आपको बुक कर दिया हमारी फेयरवेल पार्टी के लिए तो कोई एडवांस पेमेंट देनी है तो वो कितनी देनी है, सारी डिटेल्स आप पूछने वाले। तो again this is an inquiry letter. तो वही सेम सिमिलर हम फॉलो करेंगे पूरा format, senders address G G D S D school Amritsar, फिर एक लाइन छूटेगी, फिर डेट, फिर एक लाइन छूटेगी, फिर चमचम केटर। सेंडर कौन, आप स्कूल का ही एड्रेस लिखोगे क्योंकि आप उसी स्कूल के हेड गर्ल हो, तो आप स्कूल का एड्रेस लिखोगे। और चमचम केटरर्स मॉल रोड अमृतसर ये आपका सेंडर्स एड्रेस है जो कि क्वेश्चन में दिया था। फिर एक लाइन छूट के आपका क्या आएगा, आपका सब्जेक्ट आएगा, इंक्वायरी फॉर केटरिंग सर्विसेज। आपको उनसे केटरिंग के लिए सर्विसेज चाहिए, स्टॉल्स लगवाने खाने पीने की, तो उसके लिए आपको उनसे इंक्वायरी लेनी है। एंड आप सर लिखोगे यहाँ पे क्योंकि केटरिंग वाले भैया हैं तो सिंपल सर लिखो, रिस्पेक्टेड लिखने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। फिर आप अपने आप को इंट्रोड्यूस कर रहे हो और बता रहे हो कि क्यों आप लेटर लिख रहे हो, तो आप लिख रहे हो मैं तृप्ति हूँ, I am Tripti, head girl of G G D S D school, we are organising a farewell party for class 12 students. कब कर रहे हो आप ये? 30 अक्टूबर, अक्टूबर 2021। डेट आपने मेंशन कर दी कि इस दिन के लिए मुझे आपकी केटरिंग सर्विसेज चाहिए। I want to inquire catering charges from you, हमको केटरिंग चार्जेस चाहिए आपसे योर केटरिंग कंपनी के लिए, and kindly provide me details as follows. और आप उनसे लेटर में लिख रहे हो कि मुझे पूरी डिटेल्स दीजिए जो भी आपकी केटरिंग सर्विसेज से रिलेटेड है। तो फर्स्ट पैराग्राफ में आप उनसे क्या पूछ रहे हो, सॉरी फर्स्ट पैराग्राफ में आपने इंट्रोड्यूस कर दिया, सेकंड पैराग्राफ में आप उनसे डिटेल्स मांगोगे जो भी आपको चाहिए। तो I want to know the per head charges and the menu served. आपको एक इंसान पर हेड चार्जेस यानी एक इंसान का पूरी प्लेट के चार्जेस कितने लगेंगे वो, और मेन्यू यानी कि आपका मेन्यू क्या है, क्या क्या डिशेज आप सर्व करते हो।
We would like you to provide the required crockery. हम चाहते हैं कि आप हमें क्रॉकरी यानी प्लेट, स्पून्स, कटलरी ये सब आप हमें खुद प्रोवाइड करें और स्नैक्स इंक्लूड करें हमारे खाने में, जिसमें कोल्ड ड्रिंक्स भी रहेंगे और डेजर्ट्स यानी कि स्वीट्स, डेजर्ट्स यानी कि स्वीट डिश भी रहेगी। Also if there are different rate slabs please let me know the details. तो वो तृप्ति और क्या पूछ रही है, पूछ रही है अगर और कोई रेट स्लैब्स हैं यानी और भी रेट अलग-अलग हैं आपके डिशेस को लेके कि और क्वांटिटी, इतनी क्वांटिटी का ये रेट रहेगा, तो वो भी आप प्लीज़ मुझे डिटेल्स अलग से बताइए। I would like to know if you charge any service charge, tax charge, details etcetera. तो अगर आप कोई सर्विस चार्ज, सर्विस चार्ज चार्ज कर रहे हो या टैक्स डिटेल्स जो भी है, टैक्स हम पे चार्ज कर रहे हो, जीएसटी हो गया, सो जो वैट हो गया, जो भी है वो सब अगर आप कर रहे हो तो वो भी आप हमको डिटेल्स दीजिए। Also please let me know the advance amount to be paid if any. अगर आपको कोई एडवांस अमाउंट पे करना है तो कितना करना है वो भी आप मुझे प्लीज़ मेंशन करिए लेटर में। तो इस सेकंड पैराग्राफ में आपने पूरी डिटेल्स दे दी एंड थर्ड पैराग्राफ में अब आप कंक्लूड कर रहे हो अपने लेटर को, जिसमें आप लिख रहे हो kindly give any other additional information that you think is required. अगर आपको लगता है कि कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन है और भी कुछ हमारे जानने के लायक कोई चीज़ है तो वो आप प्लीज़ लेटर में मेंशन करिए। Please reply with the same at the earliest so that I can make a fair decision. Please जितनी जल्द से जल्द हो सके आप मुझे इस लेटर का रिप्लाई करिए ताकि हम कोई फेयर डिसीजन ले पाए, नहीं तो हमको नहीं समझ में आएगा तो हम किसी और केटरर के पास जाएंगे। यस, तो आप जल्द से जल्द हमें प्लीज़ पूरी डिटेल्स प्रोवाइड करिए। और फिर आप करेंगे कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, जिसमें होगा thank you your sincerely Tripti head girl और G G D S D school Amritsar. तो ये आपका कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज हो गया। ओके, अब यहाँ पे हमारे खत्म होते हैं बिजनेस लेटर्स, जिसमें हमने कंप्लेन ऑर्डर्स या कोई गलत ऑर्डर आ गया है, जितने भी इसके मेन एग्जाम्पल्स हैं वो सारे हमने कवर किए। अब formal letter के अंदर आते हैं सेकंड टाइप के लेटर्स जो कि हैं ऑफिशियल लेटर्स। अब ऑफिशियल लेटर्स के अंदर क्या-क्या आते हैं, जब आप लेटर टू एडिटर लिखते हो या पुलिस को लेटर लिखते हो या किसी बैंक अथॉरिटी को या सिविक अथॉरिटी को लेटर लिखते हो, किसी ऑफिशियल पर्सन को लिखते हो, तो वो सारे लेटर्स आपके ऑफिशियल लेटर्स में आते हैं। जिसमें पहला आता है एडिटोरियल लेटर्स, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है और 99.9% एग्जाम में इसका क्वेश्चन आता ही है। तो ये एडिटोरियल लेटर्स होते क्या है, व्हाट आर एडिटोरियल लेटर्स? अगर मैं सिंपल हिंदी बेसिक लैंग्वेज में आपको लग-, बताऊं तो एडिटर वो पर्सन होता है जो न्यूज़पेपर्स या मैगजीन में एडिटिंग करता है, यानी कि जो भी कंटेंट लिखा होता है उसमें कट शॉर्ट करता है जो चीज़ें ज़रूरत की नहीं होती हैं। तो आप अगर कोई सोशल इशू या कोई ऐसा इशू जो कि आप दर्शाना चाहते हो, दुनिया को बताना चाहते हो कि ये गलत हो रहा है या हमारी सोसाइटी को इस तरीके से बिहेव करना चाहिए या गंदगी हो रही है हमारी लोकेलिटी में, हमारे एरिया में, तो ये सारी चीज़ें आप किसको बताओगे? एडिटर को बताओगे और उससे रिक्वेस्ट करोगे कि ये, ये मेरे कंसर्न है, ये, ये मेरा प्रॉब्लम है, आप प्लीज़ मेरी प्रॉब्लम को अपने न्यूज़पेपर में या अपनी मैगजीन में छापिए ताकि दुनिया को इस प्रॉब्लम के बारे में पता चले और चीज़ें जल्द से जल्द सॉल्व हो जाएं। तो वो होता है एडिटर। तो एडिटोरियल लेटर्स हम उसी को कहते हैं। अब एडिटोरियल लेटर क्या होता है? It is a type of formal letter. ये एक तरीके का formal letter ही होता है और आपको formal letter का फॉर्मेट इसमें यूज करना रहता है।
A letter to the editor may be written to the editor of a newspaper or a magazine. किसी न्यूज़पेपर के या किसी मैगजीन के लेटर एडिटर को आप ये लेटर लिखते हो। It is written to highlight the social issue और प्रॉब्लम। कोई सोसाइटी से रिलेटेड इशू है या कोई प्रॉब्लम है तो वो दर्शाने के लिए, वो दुनिया को दिखाने के लिए हम ये लेटर लिखते हैं। It can also be written in order to get it published in the said medium. तो आप उस ऑर्डर में भी लिख सकते हो कि आपको जिस, कि आपको पब्लिश कराना है, बुक फॉर्म में करना है, तो वो भी आप कर सकते हो। As it is a formal letter the format has to be followed strictly. तो formal letter का फॉर्मेट लगेगा इसमें। Only formal language can be used. आप सिर्फ फॉर्मल लैंग्वेज यूज करोगे, सर वगैरह ये सब चीज़ें, रिस्पेक्टेड सर ये सब यूज़ करोगे, hello hi how are you, इस तरीके की कॉमन लैंग्वेजेस या कोई स्लैंग लैंग्वेज या एब्रीविएशन यानी कि कोई शॉर्ट फॉर्म्स आप नहीं लिख सकते इस तरीके के फॉर्मल लेटर्स में। तो चाहे कोई सा भी formal letter हो, short form, slang language, local language use नहीं होगी, सब कुछ फॉर्मल लैंग्वेज पे ही चलेगा। अब एडिटोरियल लेटर्स, यहाँ पे मैं आपको कुछ सॉल्ड एग्जाम्पल्स भी बताऊंगी और एंड में आपको कुछ अनसॉल्ड क्वेश्चंस भी बताऊंगी ताकि आपको आइडिया मिल जाए कि और किस तरीके के क्वेश्चंस होते हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। सबसे पहले मैं एक सॉल्ड एग्जाम्पल आपको बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन है एडिटोरियल लेटर्स का। While shopping at a popular fashionable market, you were distressed to see the harassment faced by some foreigners at the hands of self-proclaimed guides, greedy shopkeepers, vendors and even beggars. तो आप बता रहे हो कि आप एक पॉपुलर फैशनेबल मार्केट है, वहाँ पे आप शॉपिंग करने गए थे और वहाँ पे आप एक चीज़ देख के बहुत डिस्ट्रेस हो गए, यानी कि बहुत डिस्टर्ब हो गए, बहुत टेंशन में आ गए कि कुछ फॉरेनर्स आए हुए थे हम उस मार्केट में शॉपिंग करने, वो हरासमेंट फेस कर रहे थे, यानी कि बैड बिहेवियर फेस कर रहे थे। किन, किसके द्वारा? जो गाइड्स, जो उनके टूरिस्ट गाइड थे वही उनके साथ गलत बिहेवियर कर रहे थे और जिन शॉपकीपर्स के पास वो शॉपिंग करने गए थे वो भी उनके साथ क्या कर रहे थे, गलत बिहेवियर कर रहे थे, यानी चीज़ों के रेट्स बहुत ज़्यादा हाई लगा दे रहे थे। एंड इवन बेगर्स, जो भिखारी थे, जो बेगर्स थे, वो भी उनके साथ बैड बिहेवियर कर रहे थे क्योंकि वो फॉरेनर्स थे। Write a letter to the editor, question में मेंशन, मेंशन रहेगा कि आपको एडिटर को लेटर लिखना है और किस न्यूज़पेपर या किस मैगजीन के एडिटर को आपको लेटर लिखना है वो भी मेंशन रहेगा। इंडियन एक्सप्रेस, तो इंडियन एक्सप्रेस नाम के न्यूज़पेपर जो है उसके एडिटर को आपको ये लेटर लिखना है। Mentioning that we have forgotten our culture of hospitality and are responsible for spoiling the image of our country. तो आप उसमें ये मेंशन कर रहे हो, ये सोशल इशू मेंशन करोगे कि हम इंडियंस अपनी हॉस्पिटैलिटी यानी कि मेहमानों की आओ भगत करना, welcome करना भूल गए क्योंकि फॉरेनर्स जो किसी दूसरी कंट्री से आए हैं वो हमारी कंट्री के लिए क्या हुए, हमारे गेस्ट हुए, तो हमारा काम है उनको अच्छे से, उनके साथ गुड बिहेवियर करना, अच्छे से बिहेवियर करना। लेकिन यहाँ पे उल्टा हो रहा है, यहाँ पे जो उनका टूरिस्ट गाइड है, जो शॉपकीपर्स है, जो बेगर्स हो रहे हैं, उनके साथ बैड बिहेवियर कर रहे हैं। तो आप उसके बारे में बता रहे हो इस लेटर में और बता रहे हो कि हम लोग कैसे रिस्पॉन्सिबल हैं अपनी कंट्री की इमेज स्पॉइल करने में, क्योंकि जो फॉरेनर्स हमारी कंट्री में घूमने आएंगे वो अगर हमारी कंट्री का इतना बैड बिहेवियर देखेंगे, हमारे लोगों का इतना बैड बिहेवियर देखेंगे तो क्या बोलेंगे कि इंडिया एक खराब कंट्री है, वो ऐसे ही बोलेंगे। क्यों? क्योंकि हम एक गलत इमेज शो कर रहे हैं, अपनी इमेज खराब कर रहे हैं फॉरेनर्स के सामने। तो ये सारे जो सोशल इशू है ये हम इस लेटर टू एडिटर को इसमें मेंशन करेंगे। और कौन सी न्यूज़पेपर? इंडियन एक्सप्रेस नाम के न्यूज़पेपर के एडिटर को हम ये लेटर लिखेंगे। तो अगेन वही format of formal letter चलेगा। सेंडर्स एड्रेस, यानी कि आप लिख रहे हो, आपका अगर एड्रेस मेंशन्ड है क्वेश्चन में तो आप वो लिखोगे, अदरवाइज आप अपना एड्रेस लिख दो। आप लिख रहे हो थ्री, अपना एड्रेस लिख रहे हो 3840 लाजपत नगर न्यू दिल्ली, और ये न्यू दिल्ली का कोड है। ओके, फिर एक लाइन छूटेगी और आप डेट लिखोगे, फिर एक लाइन छूटेगी, फिर आएगा रिसीवर्स एड्रेस। अब रिसीवर्स एड्रेस तो भाई आपका क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया हुआ है, क्योंकि आप किसको लिख रहे हो? एडिटर को। जब आप एडिटर को लेटर लिखते हो तो एड्रेस में ऊपर द एडिटर लिखना बहुत ज़रूरी होता है और उसके बाद एड्रेस आता है इंडियन एक्सप्रेस दिल्ली इतना। आप दिल्ली के हो, न्यूज़पेपर दिल्ली का है तो दिल्ली का ही वहाँ पे नाम आएगा एड्रेस में और उसी का पिन कोड। फिर एक लाइन छूटेगी और Subject आएगा और Subject अंडरलाइंड होगा, complain about misbehaviour with foreigners. तो आप कंप्लेन कर रहे हो एडिटर को कि हमारे कंट्री में जो फॉरेनर्स आ रहे हैं घूमने कुछ दिन के लिए, उनके साथ दूसरे लोग मिसबिहेव कर रहे हैं, यानी अच्छा बिहेवियर नहीं रख रहे। अब जब आप एडिटर को लिखते हो तो आप सिर्फ सिंपल सर लिख सकते हो एज अ सैल्यूटेशन, और फिर आप अपना फर्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करोगे एंड लिखोगे through the columns of your esteemed daily. अब जब आप लेटर लिखना स्टार्ट करते हो एडिटर को तो कुछ अच्छे ओपनिंग सेंटेंसेस आप लिखते हो, जैसे through the columns of your esteemed daily, यानी कि आपके कॉलम्स, आपके न्यूज़पेपर के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ, I would like to draw the attention, मैं आपका अटेंशन ड्रॉ कराना चाहती हूँ, यानी कि आपका अटेंशन डालना चाहती हूँ इस प्रॉब्लम पे, of the concerned authorities towards the fact, और जो अथॉरिटीज कंसर्न्ड है इस चीज़ को ध्यान देने के लिए उनका अटेंशन मैं ड्रॉ करना चाहती हूँ, उनका ध्यान दिलवाना चाहती हूँ इस टॉपिक पे, इस फैक्ट पे that foreigners in our country are becoming victims of serious harassment by Indians, कि जो फॉरेनर्स हमारे कंट्री में आ रहे हैं वो विक्टिम बन रहे हैं, यानी कि उनके साथ गलत व्यवहार हो रहा है और हरासमेंट हो रहा है, यानी कि उनको बुरी तरीके से ट्रीट करा जा रहा है। किनके द्वारा? हम इंडियंस के ही द्वारा, which is creating a bad opinion of our country's culture. और इससे उनके सामने क्या दिख रहा है कि हमारी कंट्री का कल्चर कितना खराब है जो हम इस तरीके से हरकतें कर रहे हैं, और हमारी हेरिटेज यानी हमारे हमारे कल्चर पे बात आ जा रही है। Recently a group of foreigners from the USA came to visit popular fashionable market in our area. तो बता रहे हो अब आप अपनी प्रॉब्लम कि अभी रिसेंटली यूएसए से कुछ फॉरेनर्स हमारे इंडिया में आए थे और एक फैशनेबल मार्केट में शॉपिंग करने आए थे।
But some shopkeepers charge an exorbitant price for the goods to these unsuspecting tourists. अभी जो टूरिस्ट, ये जो घूमने आए हैं कुछ फॉरेनर्स, इनको तो पता नहीं है, आइडिया नहीं है कि किस चीज़ का कितना प्राइस है, लेकिन जो शॉपकीपर्स हैं उन्होंने एग्जॉर्बिटेंट प्राइजेस यानी एक्सट्रीमली हाई प्राइजेस उनको चार्ज किए। अगर कोई चीज़ फाइव रुपीज़ की तो उन्होंने फिफ्टी रुपीज़ लगा दिए, इतना ज़्यादा उन्होंने एक्स्ट्रा हाई प्राइस चार्ज किया है। There were Indians in the disguise of self-proclaimed guides who directed the tourists to a wrong route for Red Fort and utilized an extra commission from the hired taxi drivers. तो यहाँ पे कुछ टूरिस्ट गाइड्स जो थे, इंडियंस ही थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने टूरिस्ट को यानी उन फॉरेनर्स को रेड फोर्ट जाने के लिए, लाल किला जाने के लिए एक गलत रास्ता बता दिया ताकि जो टैक्सी ड्राइवर्स थे उनसे उनको ज़्यादा प्राइस मिले और कमीशन मिले। Even some beggars laughed at them, और ये सब देखे जो बेगर्स थे उन पर हंस रहे थे, उनका आते जाते उन पर मजाक उड़ा रहे थे। I therefore earnestly request you to publish this matter so as to draw the attention of the concerned authority. अब फाइनल थर्ड पैराग्राफ में आप एडिटर से क्या कर रहे हो, उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हो कि मैं चाहता हूँ कि आप इस मैटर को पब्लिश करो, यानी कि छापो अपने न्यूज़पेपर में, ताकि जो अथॉरिटीज़ इस पे ध्यान देना चाहती हैं, जिनका रोल है, जिनका काम है इन, इन, इन इश्यूज पे ध्यान देना, वो उनका अटेंशन आ पाए, यानी ध्यान आ पाए इन इश्यूज पे। This will also make the common people aware of the fact that we as a natives of India should not forget our culture and of hospitality towards foreign visitors. और अगर आप ये छापेंगे तो इससे जो कॉमन लोग हैं, जो आम जनता है, उसको ये भी पता चलेगा कि हम इंडियंस की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर कोई कन-, दूसरी कंट्री से कोई फॉरेनर आ रहे हैं, एज अ गेस्ट आ रहे हैं हमारी कंट्री में, तो हमें उनकी आओ भगत, उनकी जो हॉस्पिटैलिटी है अच्छे से करनी चाहिए और कैसी करनी चाहिए। Because we are responsible to present the image of our country, क्योंकि हम खुद रिस्पॉन्सिबल हैं अपनी कंट्री की इमेज दिखाना उन फॉरेनर्स के सामने। जैसा हम करेंगे वैसे हमारी कंट्री की इमेज वो फॉरेन के लोग ले जाएंगे अपनी कंट्री में। एंड then उसके बाद आप एक लाइन छोड़ के कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करेंगे। अब जब आप कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारे पहले जैसे थैंकिंग यू, योर्स फेथफुली इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आप लिखेंगे योर्स फेथफुली और अपना नेम, दैट्स इट। और यहाँ पे आपका लेटर टू द एडिटर का फॉर्मेट के साथ पूरा क्वेश्चन होता है खत्म। सो चिल्ड्रन, यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन खत्म होता है एंड आ, इस, इसी के साथ जो मेरा फॉर्मल लेटर्स का जो हमारा टॉपिक है उसका मैं फिनिश करती हूँ पार्ट वन। मैंने इस वीडियो को टू पार्ट्स में डिवाइड करके रखा है और अगले पार्ट में क्या बताने वाली हूँ मैं, कौन से क्वेश्चंस हम कवर करने वाले हैं और कौन से ऑफिशियल टाइप्स ऑफ लेटर्स हम यूज़ करने वाले हैं और मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ, उसके लिए आप हमारे साथ बने रहिए मेरी सेकंड वीडियो के लिए। तब तक लिए bye bye and take care.